Hello students and welcome to my channel, and in this video we'll be dealing with the differential leukocyte count, जिसे हम dlc भी कहते हैं। ठीक है, सो dlc को हम डील करते हैं यहाँ पर। तो सबसे पहले dlc के अंदर ये वाली जो टेबल है हमने पिछले वाले लेक्चर के अंदर भी देखी थी, जिसके अंदर हमने various cell types, nucleus, cytoplasm और साइटोप्लाज्मिक ग्रेन्यूल्स के बारे में बात की थी। ये इन्हीं के ऊपर ही हम पूरा डील करेंगे, बस ये वाली चीज़ हम डील करेंगे यहाँ पर अच्छे से। आपको ये पूरी टेबल याद होनी चाहिए। न्यूट्रोफिल्स के <clears throat> न्यूक्लियस कैसा होता है, साइटोप्लाज्मिक ग्रेन्यूल्स कैसे होते हैं, ईओसिनोफिल्स, बेसोफिल्स, इनकी परसेंटेज क्या है, granulocyte, agranulocyte, small lymphocyte, large lymphocyte, इन सब के आपके पास हर एक चीज़ आपको मोस्टली याद होनी चाहिए। <clears throat> ओके, सो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। इसके बाद हम देखते हैं यहाँ पर कि हम dlc कैसे करते हैं। तो dlc करने के लिए सबसे पहले आपको pbs बनाना पड़ेगा। Pbs फर्स्ट स्टेप जो आपको रहेगा ही मेजरली, जो इम्पोर्टेंट स्टेप रहेगा। हम्म, pbs बनाने के बाद हमारे पास हमें एक टेली बार मेथड का यूज़ करना पड़ेगा, जिसमें हम टेन इंटू टेन की टेबल के ऊपर हम लिखेंगे और इस तरीके से हम नोटेशन लिखेंगे। कैसे करेंगे अभी देखते हैं। तो सबसे पहले आपने ये pbs बना लिया। pbs बनाने के बाद आप अपने microscope को सेट करेंगे हाई पावर के अंदर, और उसके अंदर आप देखेंगे आपके पास डिफरेंट डिफरेंट जो, अ, हमारे पास डब्ल्यू बी सीज हैं, leukocytes हैं, वो आपको दिखेंगे। तो जो डब्ल्यू बी सीज आपको दिख रहे हैं उनके अंदर आपको क्या करना है, काउंटिंग करनी है। का-, कैसे काउंटिंग करनी है, आपको एक जगह पर microscope, microscope सेट करना है, उसके बाद उसे इस तरफ लेके जाना है, फिर उसे नीचे करना है थोड़ा सा, फिर उसे ऐसे करना है, फिर उसे थोड़ा नीचे करना है, फिर उसे ऐसे करना है, फिर उसे थोड़ा सा नीचे करना है, फिर ऐसे करना है। और ऐसे करते करते आपको हंड्रेड सेल्स count करने हैं। कितने count करने हैं, हंड्रेड सेल्स count करने हैं। और इन हंड्रेड सेल्स के अंदर आपको जो भी सेल मिलता जाए डब्ल्यू बी सी, उसे आप नोट डाउन करेंगे एक इस तरीके की टेबल के अंदर। आपको पहला न्यूट्रोफिल मिला तो आपने न्यूट्रोफिल लिख दिया, अगला न्यूट्रोफिल मिला, फिर मोनोसाइट मिला, फिर न्यूट्रोफिल मिला, फिर न्यूट्रोफिल मिला। आप जब ऐसे count करते जाएंगे ना अपने microscope के अंदर स्लाइड के ऊपर, ठीक है, तो आपको मिलते जाएंगे। जैसे यहाँ न्यूट्रोफिल मिल गया, फिर आगे बढ़े, फिर न्यूट्रोफिल मिल गया, फिर न्यूट्रोफिल मिल गया, फिर न्यूट्रोफिल मिल गया, फिर न्यूट्रोफिल मिल गया, फिर नीचे आए तो यहाँ मोनोसाइट मिल गया, यहाँ फिर मोनोसाइट मिल गया, यहाँ आगे आएंगे तो यहाँ लिम्फोसाइट मिल गया, फिर आगे आएंगे तो यहाँ मोनोसाइट मिल गया, ठीक है। तो इस तरीके से हमें यहाँ पर पूरा फिल करना है, ठीक है, ऐसे। और ये इनके अंदर हम इन्हें एब्रीवेट करेंगे, जैसे N for the neutrophil, E for the eosinophil, B for the basophil, M for the monocyte and L for the lymphocyte. This is very simple, बस इस तरीके से हम करते हैं। और ये जो मेथड होता है इस तरीके से काउंटिंग का, this method is known as tally bar method. Very simple. हाँ, इसके अंदर हम एक टेबल भी बनाएंगे जो हमने अभी देखी थी। जो टेबल जो होनी चाहिए वो टेन इंटू टेन की होनी चाहिए। हम्म, और आगे ऐसे करके पूरा हम टेबल बनाएंगे। ये रही हमारे पास टेबल, ये टेन इंटू टेन की होनी चाहिए और हंड्रेड सेल्स का इस तरीके से हम count करेंगे। जैसे ही हमारे हंड्रेड सेल्स count हो जाएंगे हम स्टॉप हो जाएंगे और हमारे पास यहाँ हम परसेंटेज कैलकुलेट कर देंगे साइड में कि न्यूट्रोफिल्स कितने परसेंट हैं, ये ईओसिनोफिल कितने परसेंट है, बेसोफिल कितने परसेंट है और बाकी इस तरीके से। This is the tally bar method जो हम यहाँ पर यूज़ करते हैं, ठीक है। This is tally bar method. तो कुछ नहीं, आपको एक अच्छा सा pbs बनाना है, microscope के अंदर रखना है, हाई पावर के अंदर, और उसके बाद आपको टैली बार मेथड से काउंटिंग कर देनी है। एक टेबल बनानी है टेन इंटू टेन की, उसके अंदर आपको जो जो सेल मिलता है आ रहा है उसके अंदर लिख देना है, परसेंटेज निकाल देनी है, and that's all the D dlc is. इस तरीके से हम dlc करते हैं। जैसे आपको बेसोफिल मिला तो आपने लिख दिया बेसोफिल, फिर आप आगे आए मोनोसाइट मिला मोनोसाइट लिख दिया, फिर आप नीचे आए तो नीचे आने के बाद आपको लिम्फोसाइट मिला लिम्फोसाइट लिख दिया, आगे आए न्यूट्रोफिल मिला न्यूट्रोफिल लिख दिया, फिर आप नीचे आए तो ईओसिनोफिल मिला तो ईओसिनोफिल मिल दिया लिख दिया। तो ऐसे करके आपको पूरी पूरी टेबल फिल कर देनी है और परसेंटेज निकाल देनी है। ओके, तो अब थोड़ा हम viva questions and theory part को डील करते हैं। तो वाइवा क्वेश्चंस के अंदर सबसे पहले फंक्शंस ऑफ डब्ल्यूबीसीज। तो जो न्यूट्रोफिल्स हैं वो क्या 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 वर्क करते हैं ये आपको वाइवा में पूछा जाएगा। तो न्यूट्रोफिल्स जो होते हैं वो कीमोटैक्सिक करते हैं, एंटी माइक्रोबियल फंक्शन होते हैं, फंक्शन होता है और फैगोसाइटिक भी होते हैं, ठीक है। This is the important thing. Okay, इसके बाद ईओसिनोफिल क्या करते हैं? ईओसिनोफिल जो होते हैं along with basophils and mast cells are important in mediation of allergic responses and asthma pathogenesis, ठीक है। और इसके साथ साथ वायरल इन्फेक्शंस में भी डील करते हैं ईओसिनोफिल। बेसोफिल्स क्या वर्क करते हैं कि इन्फ्लेमेटरी रिएक्शंस, हेपेरिन होता है और हिस्टामिन होता है। हेपेरिन जो होता है वो एंटीकोगुलेंट की तरीके से वर्क करता है, तो blood को जल्दी clot नहीं होने देता, ये भी एक फंक्शन है बेसोफिल का। और हिस्टामिन एक वैसोडाइलेटर होता है, ठीक है, तो वो भी एक फंक्शन है बेसोफिल का, ठीक है। मोनोसाइट्स की बात करें तो मोनोसाइट्स जो होते हैं वो रिप्लेनिश करते हैं resident macrophage populations in a cell, ठीक है, इन अ टिश्यू। और इसके बाद इसके साथ साथ मोनोसाइट का क्या फंक्शन है कि they are anti microbial and phagocytic activity होती है। ओके, लिम्फोसाइट्स की क्या फंक्शन है कि these are natural killer cells, T cells और बी सेल्स इसके अंदर ही होते हैं, मतलब they include the natural killer cells, N K cells होते हैं। इसके साथ साथ टी सेल्स होते हैं और बी सेल्स होते हैं। तो जो टी सेल्स होते हैं वो सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी प्रोवाइड करवाएंगे और बी सेल्स जो होते हैं वो ह्यूमोरल इम्यूनिटी या फिर एंटीबॉडी मीडिएटेड इम्यूनिटी प्रोवाइड करवाते हैं। तो ये फंक्शन है लिम्फोसाइट का, ठीक है। तो ये इन पांचों के फंक्शंस आपको याद होने चाहिए। ये आपसे वाइवा का एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा कि आपको किसी से भी आ, आपको इंपॉर्टेंट उनकी क्या फंक्शंस हैं ये पूछ सकते हैं।
दूसरा आपको ये याद होना चाहिए कि कब कौन सा इंक्रीज होगा तो कौन सी डिसीज हो जाएगी, क्या पैथोलॉजी है उसके पीछे, तो ये आपको पता होनी चाहिए। लाइक न्यूट्रोफिल का इंक्रीज हो जाता है तो neutrophilia, increase in neutrophil count, this is a very important table, this you need to remember, ठीक है। सो न्यूट्रोफिल का increase, neutrophilia, increase in neutrophil कब कब होता है, एक्यूट इन्फेक्शंस में हो सकता है, मेटाबॉलिक डिसऑर्डर में हो सकता है, ठीक है, और, अ, इंजेक्शन ऑफ फॉरेन प्रोटीन्स के अंदर भी हो सकता है। These three are important. इसके बाद फिर आपको पता होना चाहिए कि न्यूट्रोपीनिया, न्यूट्रोपीनिया होता है decrease in neutrophil count. Decrease in neutrophil count कब होता है, जब ट्यूबरकुलोसिस हो, टाइफाइड हो, एंटी, एंटी इम्यून डिसऑर्डर हो, तब होता है। Eosinophilia, increase in eosinophil count कब होता है, एलर्जिक कंडीशंस में हो सकता है, ब्लड पैरासाइट अगर कोई है तब होता है। Eosinopenia, decrease in eosinophil count, Cushing syndrome and bacterial infections के अंदर होता है। So this is the important thing, ठीक है। इसके बाद ये जो मैं टिक कर रहा हूँ यही सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बेसोफीलिया, तो आप कोई भी दो बता देना किसी के भी अगर आपसे वाइवा में कोई पूछा जाए, ठीक है। तो basophilia, increase in basophil count, small pox, chicken pox. Basopenia, decrease in basophil count कब होता है, अ, ये आपका स्ट्रेस के अंदर हो सकता है, एंड कीमोथेरेपी और रेडियोथेरेपी अंडर कैंसर ट्रीटमेंट तो वहाँ पे हो सकता है, ठीक है। इसके बाद monocytosis, monocytosis increase in monocyte, TB के अंदर होता है, सिफिलिस के अंदर होता है। Monocytopenia, decrease in monocyte count कम होता है। प्रोलॉन्ग्ड यूज ऑफ, अ, अ, हमारे पास इम्यूनोसप्रेसेंट ड्रग्स जो होते हैं, ठीक है, इम्यूनोसप्रेसेंट ड्रग्स जो होते हैं उनका अगर प्रोलॉन्ग्ड यूज करेंगे तो मोनोसाइटोपिनिया हो जाता है। Okay, lymphocytosis, increase in lymphocyte count कब होता है, जब हम मम्प्स, रिकेट्स और सिफिलिस, ठीक है, और ट्यूबरकुलोसिस, ट्यूबरकुलोसिस बहुत सारी डिसीजेस के अंदर ट्यूबरकुलोसिस में ये सब डिक्रीज हो जाते हैं, तो this is a very safe answer to say tuberculosis and syphilis, syphilis भी है इसमें। और उसके बाद हम देखें तो हमारे पास आता है क्या, लिम्फोसाइटोपिनिया, ये होता है हमारे पास decrease in the lymphocyte count, AIDS, और दूसरा हमारे पास स्टीरॉयडल एडमिनिस्ट्रेशन। ओके, क्योंकि स्टीरॉयड जब हम चढ़ाते हैं तो हमारे कई सारे जो डब्ल्यू बी सीज होते हैं वो कम हो जाते हैं, कॉम्प्रोमाइज़ हो जाते हैं, ठीक है। So this is a thing. इसके बाद कुछ वाइवा क्वेश्चंस और हैं। सबसे पहला है what is the clinical importance of doing dlc। तो dlc के अंदर हम क्या कर देख सकते हैं कि इंक्रीज और डिक्रीज देख सकते हैं एक पर्टिकुलर आरबीसी का, तो उससे हम पता लगा सकते हैं कि क्या पैथोलॉजिकल रीजन हो सकता है, ठीक है। What does the dlc of a child differ, how does the dlc of a child differ from that of a adult. तो जो चिल्ड्रन होते हैं उनके अंदर क्या होता है कि लिम्फोसाइट प्रीडोमिनेट करते हैं, मतलब लिम्फोसाइट्स बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक है, and form up to forty to fifty percent of the, टी एल सी मतलब टोटल लिम्फोसाइट्स जो होते हैं उसका फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट जो हमारे पास लिम्फोसाइट्स होते हैं वो कंस्टिट्यूट करते हैं, जबकि जो ग्रेन्युलोसाइट्स जो हैं वो प्रीडोमिनेट करते हैं अडल्ट्स के अंदर। So this is a very good answer. Okay, इसके बाद is it possible to know the sex of a person from the blood film? So the answer is yes, but it is very tough to determine because we can see a drumstick or the Barr body hmm, in the sex chromosome or the chromatid hmm, extending from one lobe of the nucleus into the cytoplasm of the neutrophil. So ये हमारे पास एक देख सकते हैं, लेकिन ये although it is very tough but we can determine the sex by this. Okay, so that's all for today. और इसी के साथ ही हमारा dlc भी फिनिश होता है। And stay tuned for more haematology related and medical related videos. And thanks for watching and please subscribe my channel. Thank you.